सब ट्रॉपिकल से जैसे नाम से ज़ाहिर है, इसका मतलब है कि ये जो है वो ट्रॉपिक से थोड़ा सा लैटिट्यूड के ऊपर वाक़ होगा। जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसमें जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है उसका जो लैटिट्यूडनल डिग्री है वो 23 डिग्री है, तो ये उससे थोड़ा सा ऊपर 24, 25 या इससे इस तरह के एरिया में वाक़ जो फॉरेस्ट हैं उन्हें हम जो है Subtropical Chir Pine Forest कहते हैं। ये एक इकोसोन है, ये एक जो है वो इकोसिस्टम है और इसकी जो है वो एलिवेशन कहाँ तक है, मीन्स कि ये भी जो है वो पहाड़ी सा सिलसिला है, लेकिन जो है वो पहाड़ियाँ तकरीबन जो है वो 1500 मीटर से 2500 मीटर तक जो है वो बुलंद होती हैं। इन तमाम जो है जहाँ जैसे आप देख रहे हैं इन तमाम फॉरेस्ट एरियाज़ के अंदर जो डोमिनेंट पाइन स्पीशी है उसे हम चीर पाइन कहते हैं और इसका जो साइंटिफिक नेम है वो पाइनस रॉक्सबर्जिया है। ये तकरीबन जो है वो 120 फीट तक जो है वो इसकी हाइट होती है, ग्रो करती है और इसकी ग्रिथ यानी कि डायमीटर जो है वो 7 टू 8 जो है वो मीटर होता है। अब इसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो जो चीर पाइन के जो जो लीव्स होते हैं वो बिल्कुल नीडल लाइक्स होते हैं और बारीक सारे लीव्स होते हैं और इनका जो फॉलिंग रेट है यानी कि मतलब ये पत्ते जो हैं वो बहुत जल्द गिरते हैं, वो फॉस्टर होता है। स्पेसिफिकली जो है जब ड्राई मौसम होता है उस वक़्त मई में जो है ड्राइस्ट मंथ होता है, उस वक़्त बहुत ज़्यादा पत्ते जो हैं वो फॉरेस्ट के फ्लोर पर जो है वो गिरते हैं। इस तरह ये जो है वो जो नीचे फॉरेस्ट का फ्लोर है उसमें बहुत ज़्यादा आपको पत्ते गिरे हुए जो है नज़र आएंगे। अब ये जो जो नीडल लीव्स जो हैं वो नीचे गिर गए हैं, दो काम कर रहे हैं। एक तो ये जो है वो उस सॉइल को डिहाइड्रेशन से प्रिवेंट कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो मंथ है ज़रा ड्रायर आ गए हैं। दूसरा ये कि ये जो ड्राई लीव्स होते हैं ये हाईली जो है वो इनफ्लेमेबल होते हैं, बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं क्योंकि इसके अंदर जो है सेलुलोज है, रेजिन मटेरियल है, तो सोलर रेडिएशंस जो हैं वो एक जो है वो आग की चिंगारी सी बनती है और इन जंगलों के अंदर जो है वो आग भड़क उठती है। अक्सर हम सुनते हैं कि जो मार्गला नेशनल पार्क है या नेशनल हिल्स हैं उनके वेरियस हिस्से के ऊपर जो है वो गर्मियों में आग लग गई है। बज़ाहिर जो है वो उस आग की कोई रीज़न नज़र नहीं आती है, लेकिन दर हकीकत वहाँ पे ये जो चीर पाइन के जो लीव्स होते हैं वो जो ड्राई हो जाते हैं वो चूँकि उनके अंदर इस किस्म का मटीरियल है कि सोलर रेडिएशंस जो हैं वो उसको आग सी लगाती है, तो आग ज़रा ज़्यादा पैमाने पे अगर हवा चल रही है तो ज़्यादा जगह जो है उसको घेर लेती है और ज़्यादा हिस्से को जो है वो ख़राब कर देती है। बहुत सारे जो हैं वो प्लांट्स को नुकसान पहुंचा देती है। वहाँ पे बहुत सारे आर्बोरियल रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, वहाँ पे किसी के जो है वो सेकंड टाइम ब्रूड जो है वो नेस्ट के अंदर जो है वो अंडे दिए हुए हैं, किसी के थर्ड जनरेशन है वहाँ पर। तो बहुत सारे जो एनिमल्स वहाँ पे रहते हैं जो वाइल्ड इन नेचर हैं, जिन्हें आप जो है डोमेस्टिकेट नहीं करते हैं, जो कि कुदरत की खूबसूरती है, उन सब को जो है वो इससे नुकसान पहुँचता है।
अब ख़ास तौर पे जो है ये नॉर्थवर्ड फेसिंग जो Subtropical Chir Pine Forest हैं वो कंपैरेटिवली जो है ज़्यादा ग्रीन है, लेकिन जो साउथ फेसिंग फॉरेस्ट सॉइल है वो ज़्यादा ड्राई है और वहाँ पे जो है वो पाइन ट्रीज़ जो हैं वो ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं और यहाँ तक ड्राई हो जाते हैं कि जो पानी है वो ऊपर जो है नहीं जा सकता, यानी कि जो उसका प्लांट सैप है वो बहुत ऊपर तक नहीं जो है वो जाता, ऊपर से जो ट्रीज़ हैं वो डेड होना शुरू हो जाते हैं और इस तरह जो डेड ट्रीज़ हैं वो बहुत सारे जो एक्टोपैरासाइट्स हैं वो उनके ऊपर अटैक कर देते हैं। तो ट्रीज़ को वो यकायक तो जो है जल्दी से गिरा तो नहीं सकेंगे, लेकिन उसको बहरहाल कमज़ोर जो है वो ज़रूर कर सकते हैं। पिक्चर के अंदर आप जो है वो देख सकते हैं, ऊपर वाली पिक्चर के अंदर के जो चीर पाइन जो ट्रीज़ हैं, एक तो वो बहुत फासले के ऊपर हैं, ये इसका एक करेक्टरिस्टिक फीचर है कि वो काफ़ी काफ़ी फासले के ऊपर होते हैं। और दूसरा इसी तरह के जंगल में लगी हुई जो है वो आग जो कि इन जो चीर पाइन के जो नीडल लीव्स हैं उनकी वजह से जो है वो सोलर रेडिएशन की वजह से लग जाती है और एक बड़े हिस्से को जो है नुकसान पहुंचाती है। ये इन दोनों पिक्चर्स के अंदर जो है वो हम देख सकते हैं। यहाँ पर जो है वो फ्लैग शिप स्पीशी जो है Himalayan subtropical pine forest की वो हमें नज़र आ रही है। ये चीर पाइन जो है उस दरख्त का बिल्कुल वो जो नीडल लाइक लीव्स हैं उसको जो है वो फोकस किया है और नीचे जो है वो एक मैमल जिसे गुराल कहते हैं, ये अंगुलेट है, इसको जो है वो फोकस किया कि वो इन फॉरेस्ट के अंदर जो है जो घास हैं, जो हर्ब्स श्रब्स हैं, उनको खाकर जो है वो गुजारा करता है। और पाइन फॉरेस्ट जो है जो नॉर्दर्न स्लोप्स हैं, आपको पहले भी बताया कि वो ज़्यादा ग्रीन है कंपैरेटिव जो है वो सदर्न स्लोप्स के, और वो जो है वो कूलर भी हैं और उसके अंडरग्राउंड जो कवर है वो ज़्यादा ग्रीन भी है, क्योंकि ज़ाहिर बात है जो कूलर साइड होगी वहाँ पर जो है टेम्परेचर मॉडरेट होगा और बहुत सारे जो हैं वो प्लांट्स उस प्लांट लाइफ को सपोर्ट कर सकेगा, बहुत सारे जो हैं वो ब्रीडिंग प्लांट्स जो हैं उनको शेल्टर प्रोवाइड कर सकेगा। यहाँ पे जो अमूमन पाए जाते हैं जो जानवर, उसमें बार्किंग डियर है, गुराल वगैरह हैं, ये जो है वो मेन हर्बीवोर एनिमल्स हैं जो कि इन फॉरेस्ट के अंदर जो है वो वाइल्ड में पाए जाते हैं। गो कि अब जो है वो हम इन्हें किसी हद तक जो है वो ला के कैप्टिविटी में या ज़ू वगैरह में भी जो है वो रखते हैं। नेचर में पहले भी जैसे हमने पिछली वाली स्लाइड में देखा है कि जो नेचुरली जो पाइन ट्रीज़ होती हैं वो स्कैटर्ड होते हैं, ओपन फॉरेस्ट हम इनको कहते हैं। तो जो सीड जो वहाँ पे गिरते हैं इन पाइन ट्रीज़ के जो बीज गिरते हैं वो दर हकीकत बिल्कुल अगर करीब प्लांट के गिरेंगे तो वो उसके पास जो चांसेस ऑफ सर्वाइवल है या जर्मिनेशन है वो कम होता है, क्योंकि चीर पाइन के जो सीड्स होते हैं वो लाइट डिमांडिंग होते हैं। लिहाजा जो है अगर वो किसी ऐसे ज़रा दूर हिस्से में गिरेंगे, थोड़ा सा दूर दरख्त से जहाँ पे लाइट है, तो वो जर्मिनेट कर सकते हैं। लेकिन अगर जो है वो थिक लेयर्स के नीचे गिरेंगे तो उनकी जर्मिनेशन जो है वो ज़रा मुश्किल हो जाती है। फिर इसके अलावा जो यहाँ पे सोचने की बात ये है कि अगर आग लग जाती है तो उसका कोई फ़ायदा है भी या नहीं। हमने तो अभी सिर्फ नुकसान ही देखा कि बहुत सारे जो वहाँ पे वाइल्ड एनिमल्स हैं उनको नुकसान होता है, लेकिन इसका एक फ़ायदा ये भी है कि जो फायर लगती है वो इनफैक्ट वो जो ग्राउंड लेवल की जो लीफ की लेयर्स है उसको क्लीन अप कर देती है। तो इस तरह बहुत सारे जो सीड्स वहाँ पर हैं उनकी एक जो चांस ऑफ सर्वाइवल है, चांस ऑफ जर्मिनेशन है, वो इंक्रीज़ कर जाता है। इस तरह बहुत दूर दूर आपको जो है वो दरख्त जो है नज़र आते हैं। इसके अलावा वो जो वहाँ पे जितने लीव्स थे जो कि आग के जलने से बिल्कुल राख में, ऐश में कन्वर्ट हो गए, वो सोर्स ऑफ न्यूट्रिशन है, क्योंकि बारिश भी होगी और पानी भी आएगा तो वो जो है न्यूट्रिशन वो दोबारा सॉइल के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगी। समटाइम्स जो है जो लोकल वहाँ के लोग हैं जो उन इलाकों में करीब रहते हैं, वो जानबूझ के उस जगह पर समटाइम जो है वो थोड़ा सा आग लगा देते हैं ताकि कुछ हिस्सा क्लीन हो जाए और वहाँ पे छोटी छोटी सी जो है वो घास उग जाए, जिस पे के उनके जो जानवर हैं जो उस घास के ऊपर गुजारा करते हैं, जो उनकी भेड़ बकरियां हैं या गाय भैंसें हैं, तो उनके लिए वो बतौर चारा जो है वो इस्तेमाल कर सकें। तो हर सिस्टम के अंदर जो है कुछ ना कुछ जो है वो उसके जो साइकिल है फूड चेन का, एनर्जी फ्लो का, वो जो है वो चल रहा है, वो नेचर ने खुद ब खुद बनाया हुआ है। इसमें जो है वो इंसान की इंटरप्शन जो है जहाँ जहाँ पर होगी वहाँ वहाँ पर अगेन जो है वो डेफिनेटली नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। नेचर अगर उसको खुद से सर्कुलेट कर रही है तो वहाँ पे उसके चांसेस ऑफ सर्वाइवल, उसकी जो है वो खूबसूरती, क्योंकि जो जंगल हैं, जो दरख्त हैं, ये आपके जो ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट है, जो गैसेस हैं ग्रीन हाउस की, जो टेम्परेचर राइज हो रहा है, ये उसको कम करते हैं, टेम्परेचर को लोअर करते हैं। तो जितने हमारे जो फॉरेस्ट हैं वो जितने कॉम्पैक्ट रहेंगे, जितने जो है वो इंटैक्ट रहेंगे, उतनी ही जो है ये ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज से जो है वो हम लड़ सकते हैं।